नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। आपके लिए डिस्क्लेमर, छोटी सी वीडियो में ANGEL BROKING की बात आपसे करना चाहेंगे क्योंकि यहाँ पर 20% का UPPER CIRCUIT लगा हुआ है। ये स्टॉक ना ही मैं आपको सेल करने की बात कर रहा हूँ, ना ही खरीदने की बात कर रहा हूँ। जो आपकी मर्जी वो कीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लीजिए। ये हमारे पार्टनर हैं, आपके लिए ये एक्स्ट्रा डिस्क्लेमर है। मेरे पोर्टफोलियो में ये शेयर हो सकता है, ये भी आपके लिए एक एक्स्ट्रा डिस्क्लेमर है। अब हम चलते हैं आगे मुद्दे पर। मुद्दा ये है कि ये स्टॉक इतना भयंकर मोमेंटम क्यों दिखा रहा है रिजल्ट के बाद? क्या रिजल्ट इतना ज़्यादा अच्छा था कि स्टॉक इतने बड़े मोमेंटम के बावजूद 20% का UPPER CIRCUIT मार दे? उसको हम रिजल्ट में डिकोड करने की कोशिश करेंगे और क्या यहाँ पर स्पेकुलेशन हो रहा है उसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। आपको अपनी पोजीशन से बाहर आना चाहिए या नहीं, वही हम आपको समझाएंगे। देखिए रिजल्ट इनका हमारे सामने है, ठीक है, स्टैंड अलोन रिजल्ट है। यहाँ पर कुछ आ, मतलब इधर उधर की बात नहीं होगी, एकदम सीधी बात होगी। एग्जैक्टली आप देखेंगे तो चीज़ें आपको आराम से समझ में आ जाएंगी। अगर आप टोटल रेवेन्यू की बात करते हैं, जो फीस एंड कमीशन वगैरह, ब्रोकरेज वगैरह ये कमाते हैं, सब चीज़ जोड़ जाड़ के, इंटरेस्ट इंटरेस्ट सब कुछ जोड़ जाड़ के इनकी कमाई हुई 404 करोड़ रुपए की, ठीक है, 404 करोड़ रुपए की हुई, जिसको हम टोटल इनकम अगर मान लें अदर इनकम को जोड़कर जो कि 9 करोड़ हुई, तो 413 करोड़, करोड़ हो गया, ठीक, 9 और 4 13, ठीक है, 413 करोड़ की इनकम हुई। खर्चा देख रहे हैं आप, खर्चा इनका हुआ सिर्फ 275 करोड़। अब सोच लीजिए कितना भयंकर प्रॉफिट बढ़ा होगा। अब ये सोचिए कि पिछले साल के इस क्वार्टर में सिर्फ एक सौ बावन करोड़ का खर्चा हुआ था, यहाँ पर खर्चा बहुत तेज़ी से बढ़ गया। लेकिन ये भी आपको देखना पड़ेगा कि पिछले साल के इसी क्वार्टर में कंपनी सिर्फ 200 करोड़ रुपए का रेवेन्यू बनाई थी और यहाँ पर सीधे रेवेन्यू डबल हुआ है। खर्चा डबल नहीं हुआ, रेवेन्यू डबल हो गया। मतलब ये बहुत पॉजिटिव चीज़ है। यहाँ तो आपको पॉजिटिविटी दिख रही है, यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा पॉजिटिविटी दिख रही है, ठीक है। और जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे इस रिजल्ट की लगी कि एम्प्लॉयज़ के ऊपर इन्होंने दबा कर पैसा खर्च किया है, दबा कर उनके ऊपर पैसा लुटाया है। 48 करोड़ इतनी छोटी कंपनी अगर खर्च कर रही है तो हमें उसका सम्मान करना चाहिए। हमारे पार्टनर भी हैं तो दिल खुश सभी का होना चाहिए, यहाँ पर तो सबको खुशी होना चाहिए। खैर अब आप समझ सकते हो खुशी का ठिकाना किसका होगा ज़्यादा। 42 करोड़ जस्ट पिछले क्वार्टर में और पिछले साल के इस क्वार्टर में 33 करोड़, मतलब यहाँ पर भी बहुत बढ़िया इंप्रूवमेंट। मतलब इस रिजल्ट में आप कुछ बुरा निकाल ही नहीं सकते। मैनेजमेंट की कमेंट्री भी पॉजिटिव साइड है। अभी मैं आपको, अ, जो, ये जो ब्रोकरिंग इंडस्ट्री में कंपटीशन की बातें हो रही है वो भी समझाऊंगा, लेकिन प्रॉफिट फॉर द पीरियड देखिए 100 करोड़ का प्रॉफिट, ठीक है, 99 करोड़ रुपए का प्रॉफिट, 73 करोड़ से बढ़िया जंप है। और पिछले साल के इस क्वार्टर से अगर आप कंपेयर करोगे बहुत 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 बेहतरीन जंप है, 35 करोड़ के मुकाबले सीधे 99 करोड़ का प्रॉफिट, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए 31 मार्च 2021, 31 मार्च 2020, देख रहे हैं अंतर, अंतर देखिए। कंपनी बड़ी पुरानी है लेकिन इसने पिछले कुछ सालों में, एक दो सालों में तहलका मचा कर रख दिया है। कैसे? जो रिलायबिलिटी आपको फुल सर्विस ब्रोकर्स देते थे वो ये एकदम सस्ते रेट पर लेकर आ गए हैं। और मैं आपको समझाता हूं किस तरीके से इनको एडवांटेज, एडेड एडवांटेज मिल रहा है। लेकिन उससे पहले मैं आपको इनका, अ, फिगर दिखाना चाहूँगा। जी हाँ, फिगर ही दिखाना चाहूँगा। ये फिगर बहुत ही खतरनाक है और अच्छा भी, खतरनाक नहीं, एक्चुअली ये अलग लेवल वाला खतरनाक की मैं बात कर रहा था, बुरा मत मान जाइएगा जिनके पास शेयर हो। 12 रुपये का ईपीएस देख रहे हैं, मतलब पचास रुपये कमा रही है कंपनी आपके लिए साल भर में, ठीक है। पचास रुपये अगर कमा रही है साल भर में और पाँच सौ पे अगर ट्रेड कर रही है तो कितने के पी पे अवेलेबल है? दस की पी पे। मैं मानता हूं कि यहाँ पर आपको बहुत ऐसा नहीं मिल जाता स्टॉक की हमेशा ऐसी ही कमाई होती रहेगी। तो इतना भाग जाने के बाद, समझ रहे हैं, इतना भाग जाने के बाद कंपनी कितना 512 पे जब ट्रेड कर रही है तो सिर्फ 10 के आसपास की पी है, उससे बहुत ज़्यादा नहीं है। तो मतलब स्टॉक तो अभी भी सस्ता अवेलेबल है। अगर हम कैलकुलेशन टर्म्स में बात करें, भागने के टर्म्स में देखेंगे 280 वाला स्टॉक 512 हो गया तो क्या कर सकते हैं, क्या कुछ कर सकते हैं? नहीं कर सकते। अब क्या इनका जो वैल्यूएशन है वो बाजार की बाजार के बराबर हो, पा, हो पाएगा? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बाजार में ऐसे स्टॉक्स को सम्मान कम मिल पाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कंपटीशन, इनके कंपटीशन में भी हमारे पार्टनर ज़ेरोधा हो गए, UPSTOX हो गए, ये सब इनको तगड़ा कंपटीशन देते हैं। इनका कंपटीशन किससे है? किससे है? फुल टाइम सर्विस ब्रोकर से भी है, इनसे भी है। लेकिन इनके पास एडेड एडवांटेज क्या है? ये रेट सस्ता किए, क्लाइंट्स अपने पास खींचे, ये सबसे बेस्ट चीज़। दूसरी चीज़ रिलायबिलिटी वाला इशू यहाँ पर बहुत अच्छे से इन्होंने सॉल्व किया। लोगों का जो डिस्काउंट ब्रोकर्स हैं उनके ऊपर एक बार के लिए भरोसा नहीं बन पाता कि चलो कंपनी क्या करेगी क्या नहीं करेगी। मतलब भले आपको वहाँ पर भरोसा करना चाहिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये सब भरोसे लायक नहीं है, लेकिन लोग ऐसा मानते हैं कि जो लिस्टेड कंपनी होगी, और ऑफकोर्स सी बात है ये सच बात भी होती है, जो लिस्टेड कंपनी होती है उस पर आप ज़्यादा आसानी से ट्रस्ट कर पाते हो और आपको करना भी चाहिए क्योंकि वो हमारे नेशनल स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। हमारे सामने बारह रुपये कमाने वाली एक क्वार्टर में कंपनी ऐसी पड़ी है जो पाँच सौ रुपये के रेट पे अवेलेबल है। अगर मैं आपको नाम ना बताऊँ, इतना बड़ा मोमेंटम ना दिखाऊँ तो आप बोलोगे ठीक है कोई बात नहीं, रेट ठीक ठाक है, खरीद सकता हूँ मैं। जी हाँ, जिस तरीके से इन्होंने रिजल्ट पेश किया है उस हिसाब से मैं कह सकता हूँ इस रेट को ये कंपनी बिल्कुल जस्टिफाई कर रही है। लेकिन दिक्कत यहाँ पर पता है क्या है? दिक्कत यह है कि ये जो मोमेंटम आया है, रिजल्ट से पहले ऐसा मोमेंटम जब आ जाता है, अब यहाँ पर आप क्या करोगे? बीस परसेंट का अपर सर्किट बहुत अच्छी बात है, लग जाए आगे भी पॉजिटिव मोमेंटम आ जाए, मुझे उससे कोई मतलब नहीं। लेकिन अब मैं आपसे कहूँगा अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, एक डिप का वेट कीजिए, इंतजार कीजिए, समय आएगा आपको मिलेगा। ये कंपनी आप सोचिए अगर अब आईपीओ लेकर आई होती तो इनको कितना तगड़ा वैल्यूएशन मिलता है ऐसे रिजल्ट दिखाने के बाद। लेकिन मैं तो कहता हूं कि ये one of the best IPO आया है रिसेंट टाइम्स में, जिन्होंने वेल्थ भी क्रिएट किया है लोगों का, प्लस ऐसे औने पौने वैल्यूएशन पे अपना आईपीओ लेकर नहीं आए। मैं इसलिए ये बात नहीं कर रहा हूं कि हमारे पार्टनर हैं, मैं सिर्फ इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि आप खुद इनका वैल्यूएशन जाकर कैलकुलेट कर सकते हो। बारह रुपये एक क्वार्टर में कंपनी कमा रही है, पाँच सौ रुपये की कंपनी है, छोटी सी कंपनी है, नन्ही मुन्नी कंपनी है, जिसको अभी ग्रोथ पे भी फोकस करना है। आई होप आप बात को समझ गए होंगे। अब इनका एडेड एडवांटेज है कहाँ से? देखो, ये सस्ते रेट में वही सर्विसेज प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं और ये बहुत रिवोल्यूशनरी चीज़ हो सकती है। इसलिए मैं आपसे ये रिक्वेस्ट ज़रूर कर सकता हूँ कि अगर आपको एकदम वेल स्टेबल प्लेटफॉर्म चाहिए, सारी चीज़ें, रेट भी ठीक ठाक चाहिए, तो आप इनको एक बार ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। बाकी ये वीडियो कोई प्रमोशन के लिए नहीं है, आप अपना इंडिपेंडेंट डिसीजन लीजिएगा। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप ANGEL BROKING में अकाउंट खोल लीजिए, आपकी जो मर्जी वो कीजिए, लेकिन स्टॉक के लिए मैं आपको साफ-साफ डिस्क्लेमर ये दे रहा हूँ कि ना मैं आपको ख़रीदने के लिए बोल रहा हूँ, ना आपको ख़रीदना चाहिए जब तक आपको खुद ये बात ना समझ में आए। ठीक है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ज़रूर लीजिएगा, अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा। हम मिलेंगे फिर से ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। ऐसे रिजल्ट को अच्छे से एनालाइज किया कीजिए। और ये देखिए कि यहाँ से कंपनी ने अपनी कमाई 3 गुना कर ली पिछले साल के इसी क्वार्टर से। क्या ऐसी ग्रोथ आगे भी पॉसिबल है? नहीं। तो प्राइस तो यहाँ से 3 गुना आना ही है, प्राइस तो वहाँ से 3 गुना डिजर्व ही करती है कंपनी, समझ गए? तो मज़े लीजिए। बाकी जिनको अकाउंट खोलना है नीचे लिंक है, खोल सकते हो और आपको मिलेगा डबल आई ट्रेडर और स्विंगर फ्री। ये प्रमोशन था। मिलेंगे फिर से, नमस्कार।